गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हाजिर हैं आपके लिए लेकर Unlock 5 की लेटेस्ट अपडेट और न्यूज़, जिसके अंदर कुछ गाइडलाइंस हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टार्ट की हैं। जैसे कि दोस्तों आपको पता है कि कोरोना का महामारी के चलते हुए देश भर में लॉकडाउन जो है वो लग गया था। तो जैसे जैसे मामलों जो है कंट्रोल में आए हैं तो उसी से लेकर एक से चार जो था अनलॉक वो हो चुके थे। Unlock 5 में कुछ और जो है हमें कंसेशन मिली है, कहने का मतलब कुछ और फैसिलिटीज़ हैं वो हमें मिलने वाली हैं Unlock चार पाँच के तहत कि हम क्या क्या चीज़ हैं जो अपनी पहले करते थे वो अब हम रेगुलर कंटिन्यू कर सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको Unlock 5 की जो गाइडलाइंस हैं वो आपको अच्छी तरह दिशा निर्देश अनुसार पता चल सकें। और चैनल पर आए हैं पहली बार तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, साथ में घंटी वाले बटन को भी कर दीजिएगा प्रेस ताकि हमारे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे आपके पास सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारी जो आज की वीडियो। तो जैसे कि दोस्तों अपने थंबनेल में देखा है कि Unlock 5 से हटने वाला है पर्दा, सिनेमा से लेकर इन सुविधाओं का फिर से मज़ा ले पाएंगे आप। तो क्या है दोस्तों, देखिए देश, देश कोरोना संकट की मार से जूझ रहा है। अनलॉक लॉकडाउन के दौरान से भी देश दो चार रहा है और अब अनलॉक का दौर चल रहा है। Unlock 4 अब 30 सितंबर को ख़त्म होना है। इस तहत कई चीज़ों की छूट दी गई है। वहीं कहा जा रहा है कि Unlock 5 में जो 1 अक्टूबर से शुरू होना है उसमें सरकार कई और रियायतें दे सकती है, ऐसी उम्मीद जताई जा रही है। बताया जा रहा है कि Unlock 5 के लिए गाइडलाइंस तैयार करने का काम लास्ट फेज में है। त्योहारों का सीजन भी शुरू होने वाला है। ऐसी स्थिति में केंद्र सरकार Unlock 5 के तहत और डील दे सकती है। माना जा रहा है कि सरकार धीरे-धीरे सारी गतिविधियों को पटरी पर लाने की कवायद में जुटी है, लेकिन सर्वोच्च प्राथमिक लोग की सुरक्षा है। तो Unlock 5 में सिनेमा हॉल जैसी गतिविधियों पर भी छूट दी आ, सकती है। Unlock 5 से पहले multi special association of India ने सरकार से सिनेमा हॉल खोलने की इजाज़त मांगी है। कहा है कि इसके लिए पहली पंक्ति में एक सीट छोड़कर दर्शक बैठें और उसके बाद वाली को खाली रखा जाए ताकि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन हो सके। 21 सितंबर से केवल ओपन एयर थिएटर खोलने की अनुमति दी गई थी। वहीं पश्चिम बंगाल सरकार ने दी इजाज़त। इस क्रम में पश्चिम बंगाल सरकार ने 1 अक्टूबर से सिनेमा हॉल खोलने की इजाज़त दे दी है। इसके अंतर्गत अधिकतम 50 लोग को ही एक साथ सिनेमा, म्यूजिकल डांस, गायकी एवं जादू शो में इकट्ठा होने की इजाज़त दी है। वहीं इस दौरान कोविड संबंधित सभी गाइडलाइंस का पालन करना अनिवार्य होगा। Unlock 4 में सरकार ने सैलून, जिम के अलावा मॉल और रेस्तरां खोलने का भी इजाज़त दी थी। एक अक्टूबर से और आर्थिक गतिविधियों को छूट दी जा सकती है। मुख्यमंत्री संग बैठक में पीएम मोदी ने कहा था कि कंटेनमेंट और लॉकडाउन ऐसे किया जाए कि कोरोना का प्रयास रुके, सॉरी कोरोना का प्रसार रुके। उन्होंने यह कहा था कि इसकी वजह से आर्थिक गतिविधियों में समस्या नहीं आनी चाहिए। तो कोरोना संकट और लॉकडाउन के चलते पर्यटन क्षेत्र का खासा नुकसान। कोरोना वायरस के चलते सबसे ज़्यादा प्रभावित सेक्टर में एक <clears throat> टूरिज़्म सेक्टर है। कोरोना संकट और लॉकडाउन के चलते पर्यटन क्षेत्र का खासा नुकसान हुआ है। ऐसे में माना जा रहा है कि Unlock 5 में अधिक पर्यटन केंद्र और पर्यटन स्थल यात्रियों के लिए खोले जा सकते हैं। गौरतलब है कि कई राज्य पहले ही अपने यहाँ होटलों को फिर से खोलने की अनुमति देने की योजना बना चुके हैं। हाल ही में ताजमहल समेत कुछ पर्यटन स्थलों को खोला गया है। अक्टूबर में केरल में पर्यटन स्थल क्षेत्र फिर से खुल सकता है। उत्तराखंड सरकार ने पर्यटकों के लिए कोविड नाइन्टीन प्रतिबंध भी हटा लिया है। भी सिक्किम सरकार ने भी इस बारे से, इस बारे में पहल की है। तो स्कूलों को लेकर हो सकता है फैसला। नौवीं से बारहवीं क्लास तक के छात्रों के लिए स्कूल स्वैच्छिक आधार पर शुरू हो चुके हैं। हालाँकि कुछ ही राज्यों ने स्कूल खोले हैं। अगले महीने भी ऐसा ही जारी रहने की संभावना है। वहीं ऊपरी क्लास के बच्चों को स्कूल जाने के लिए और अधिक छूट दी जा सकती है। अभी पेरेंट्स की लिखित इजाज़त के बाद ही स्कूल जा सकते हैं। फ़िलहाल अगले महीने भी प्राइमरी क्लास बंद रहने की संभावना है और यह अनलॉक तरीके से ही सुचारू रहेगी। ऐसा कहा जाता है कि कई राज्यों ने स्कूलों को खोला है तो कईयों ने एहतियात इसे बंद रखा है। वहीं दिल्ली में पाँच अक्टूबर तक स्कूल बंद रखे गए हैं। गौरतलब है कि गौरतलब है कि देश में कोरोना वायरस के मामले 60 लाख से ज़्यादा हो गए हैं, मगर अच्छी बात है कि 50 लाख से ज़्यादा मरीज इस बीमारी से उबर चुके हैं। इस तहत महामारी को शिकस्त देने वालों की संख्या औपचारिक उपचाराधीन मामलों के मुकाबले पाँच गुना से अधिक हो गई है। हालाँकि इस घातक वायरस ने अब तक पचानवे हज़ार पाँच सौ बयालीस लोगों की मौत हो चुकी है। तो ये थी दोस्तों Unlock 5 की जो है लेटेस्ट गाइडलाइंस, पाबंदी से हटा है पर्दा। होप सो की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने पर कर दीजिएगा लाइक और शेयर। फिर मिलते हैं दोस्तों अपने इसी चैनल BDB All UPDATES। धन्यवाद, सत श्री अकाल, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। घर रहिए, सुरक्षित रहिए।